हाई फ्रेंट्स फैक्ट साइट के इस एपिसोड में आज हम लोग देखें के वर्ल्ट के टॉप टेन हाई स्पीड ट्रेनों के बारे में फ्रेंट्स दसको पहले ट्रेन की इंवेंशन हो चुकी थी जैसे जैसे समय बीटता गया इन ट्रेनों के डिजाइन, कमपर्टेबल जर्नी और स्पीड में भी डिबलोग किया गया आज कल तो मेगनेट के सहारे तैरने वाली ट्रेनों का भी इंवेंशन हो चुका है आईए देखते हैं ऐसे ही वर्ल्ट के टॉप टेन हाई स्पीड ट्रेनों के बारे में नमबर टीन, टी एचेसर सेविन हंडरेटी टाइवान टी एचेसर सेविन हंडरेटी टाइवान का हाई स्पीड इलेक्रिक ट्रेन है ये ट्रेन जापान के सिंकान सेविन हंडरेट पर आधारित है इसे जापान में ही कावा सकी हेवी इंडस्ट्री, निपन सारियोन और Hitachi Rail Limited दोवारा Taiwan High Speed Rail Corporation के लिए 30 train ने डिजाइन और डेवलोग किया गया था THSR T-Sept और Euro-Dynamically Optimized Pantocrafts जो train को high speed में भी stable और noise को reduce करती है इसमें लगे IGBT-based 36 motors जो इसे 15 मिनट में 300 km per hour की top speed देती है 5 January 2007 से 8 Megasities के 23,000 पैसेंजर को हर रोज 300 km per hour की top speed से service देती आ रही है No.9 Frisierosa 1000 Italy Frisierosa Italy के high speed electric train है इसे Ansel Dobreda, Hitachi Rail Italy और Bombardier इन तीनों कमपनी द्वार संग्जुक्त होकर Italy में ही design और डेवलोग किया गया है इसे Italian State Railway Operator Tintalia Dora operate किया जाता है IGBT synchronous AC traction motor 9,800 kW electric की मदद से 13,100 horsepower प्रोड्यूस करती है जो इसे 300 km per hour की top speed देती है इस Luxurious train को 4 classों में बाटा गया है Standard 2nd class, Premium 2nd class, Business 1st class, Premium 1st class के साथ सक एक restaurant भी है जहां खाने पीने के साथ drinks का भी लुपत उठा सकते हैं No.8 SNCF TGB Duplex France SNCF TGB Duplex French High Speed Electric Train है Halston Company दोवारा manufacture किया गया इस train को French National Railway Company दोवारा operate किया जाता है Duplex की top speed 320 km per hour की है जो 12,440 horsepower की मदद से मिलती है इसका interior design आपको surprise कर देगी और आप कहोगे वाउ अगर आपको सफर के दोरान wine का खास sock है तो ये train आपके लिए खास हो सकती है क्योंकि इसके अंदर बार भी है Duplex का ride इतना comfortable है कि आप एक ही सब्द कहोगे Really great Elstom Euro Duplex French High Speed Double Decker Electric Multiple Unit train है Elstom Company दोगार डेबलोग किया ये train TGV Duplex से unique and advanced features के साथ साथ passenger capacity भी जादा है Euro Duplex TGV Duplex का ही third generation है 9,300 kilowatt electric जो इसे 12,440 horsepower देती है It means 12,440 horsepower Pull the train Elstom Euro Duplex French National Railway Company SNCF और मुराक्वन नेशनल रेलवे कंपनी ONCF दोवारा ओपरेट के आ जाता है इसका interior design आपको हैरान कर देगी ये कुछ अठपटा सा लगता है Strong nose tunnel से गुजरने के दौरान परने वाली pressure को Easily remove कर देती है होने के कारण इसे पोटो कहा जाता है 7000 HP का दमदार ताकत इसे 350 km पर आवर की टौप speed देती है Number 4 Siemens Velaro AVE-103 Spain Siemens Velaro Electrical Multiple Unit Train है Siemens Velaro को विभिन्ने देशों में चलाया जाता है जैसे Germany, Belgium, France, Spain, Russia, Turkey और भी बहुत सारे देशों में Velaro weather friendly है क्योंकि कुछ देशों में बहुत ज़्यादा गर्मी तो कुछ देश बरफीले होते है लेकिन किसी भी weather में ये फर्राटे के साथ दोड़ती है Siemens Velaro AVE-103 Class जिसे Spain में Spanish State Railway Company रेंफी द्वारा ओपरेट किया जाता है 8,800 किलोवाट इलेक्रिक जो इसे 11,800 होट्स पावर देती है 2006 से 350 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीट से लगतार सेवा में है नमबर 3, AGV Italo Italy AGV Italo Build by Alstom Company ये इटालियन हाई स्पीट इलेक्रिक ट्रेन है परवन फाइबर और एलोई अलमुनियम इस रन से बना इसका बॉड़ी दुसरे ट्रेनों के मुकाबले 15% हलकी है दो कॉमपाटमेंट के बीच एक्टिव सस्पेंशन जो इसे सुमूत और कॉमपाटेवल बनाती है फ्रेंट्स घंटो जरनी के बाद भी आपको थोड़ा सा भी थकान महसूस नहीं होगा इटालो के टोटल 7 कॉमपाटमेंट जो 132 मीटर लंबा है लेधर सीट और लार्ज विंडो इंटिरियर यूनिक और कुल लूप देती है 80% रिसाइकल मेटरियल से बना एजी वी इटालो की टोप स्पीट 360 किलो मीटर पर आवर है नमबर 2 हर्मोनी CRH 380 है चाइना इसकी टोप स्पीट 380 किलो मीटर पर आवर है इसकी टोप स्पीट 380 किलो मीटर पर आवर है हर्मोनी पूरी तरह चाइनीज टेकनोलेजी से बनाया गया है स्ट्रीम लाइन हेट डिजाइन जो इसे एरो डाइनमिक रेजिस्टेंस यानि हावा गती रोत को 6.1 परसेंट कम करने के साथ साथ ट्रेन को स्टेबल और इंटिरियर नॉइज को भी कम करता है एलोई अलुमूनिया मेटल बोडी लाइट वेट होने के कारण 380 किलो मीटर का टॉप स्पीट स्रिफ 7 मिनट में पहुँच जाती है हार्मोनी के वी आईपी सीट्स और साइट सीन के लिए लार्ज वींडोस बहरी इंप्रेसिव है बारिश या कुआसे के दोरान वींडो गलास पर जमने वाली पानी को भी इसमें लगे इलेक्ट्रोनिक सिस्टेम के दोरे इसली रिमूब किया जा सकता है ताकि नेचर के साइट सीन आपके लिए खास बनी रहे नमबर वन संगाई मेगलब चैना संगाई मेगलब वाल्ट का सबसे फाच्टेस्ट कमर्सियल ट्रेन है जिसे संगाई मेगलब टांस्पोटेशन डेवलोपमेंट कमपनी दोरा ओपरेट किया जाता है मेगलब मेगनेट लेविटेशन ट्रेन है यानि चुम्बक के सारे तैने वाली ट्रेन ये चार मिनट में 430 किलो मीटर का टॉप इस्टिप कर पहुंच जाता है मेगलब को हर रोज 15 से 20 मिनट के एकसेक्ट टाइम से संगाई पोडॉंग इंटरनेशनल एर कोट से लोंगियंग रोड इस्टेशन सक चलाया जाता है जिसका डिस्टेंस 30 किलो मीटर है वान वे राइड के लिए आपको 80 USD यानि 8 अमेरिकन डॉलर जबकि इसी ट्रेन के VIP पास के लिए आपको डबल चार्ज देने होंगे आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ सेर जरूर करें और इसी तरह के वीडियो उसके लिए इफेक्ट साइब चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले फिर मिलते हैं अगली वीडियो में टेक केर गुड़ बाई